थोड़ा खट्टा, थोड़ा तीखा, थोड़ा चटपटा और थोड़ा सा मीठा। आज मैंने बनाया है nimbu ka achar, जो मिनटों में बन के रेडी हुआ है। फ्रेंड्स, इसमें बहुत कम टाइम लगा है और घंटों तक धूप में सुखाना भी नहीं पड़ेगा, बहुत जल्दी बन जाएगा। तो आइए चलिए बनाते हैं ये nimbu ka achar. तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। इसके लिए लिए हैं मैंने आठ नौ नींबू, इन्हें अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है मैंने। और बिना दाग वाले नींबू लेने हैं, पके हुए नींबू लेने हैं, दाग नहीं रहना चाहिए इनमें, जो काले धब्बे रहते हैं ना वो नहीं रहना चाहिए। अभी एक कढ़ाई मैंने गैस पे रख दी, उसमें मैं डाल रही हूँ पानी। ये नींबू डूबे उतना पानी इसमें डाल देना है और सब नींबू मैं इसमें पानी में डाल रही हूँ। आप चाहो तो एक बार उबाल आने के बाद नींबू इसमें डाल के और थोड़ा सा गर्म करने के बाद ये ढक के आप रख सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे एक ही उबाल आने दिया है और मैंने निकाल लिया है इन्हें। ऊपर का जो इनका छिलका है वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, बस इतना ही हमें इन्हें उबालना है। तो ये सब नींबू मैंने उबाल लिए और इन्हें निकाल लिए। इन्हें ठंडा करने के लिए रखेंगे, एकदम ठंडे होंगे उसके बाद ही इन्हें आगे यूज़ करना है। तो ये बहुत अच्छे से ठंडे हो चुके हैं सब नींबू। अभी इन्हें मैं कट कर रही हूँ। तो मैंने, मैं इन्हें एक नींबू के मैं चार भाग कर रही हूँ। अगर आप बड़े नींबू ले रहे हैं तो उनके आप और छोटे पीस कर सकते हैं, या आपको जैसा बड़ा पीस चाहिए वैसे भी दो चीर भी कर सकते हैं या और ज़्यादा भी कट कर सकते हैं इन्हें। तो मैं एक नींबू के चार ही पीस कर रही हूँ। कोई बड़ा पीस रहेगा तो उसे मैं थोड़ा सा एक बार और कट कर लूँगी, मतलब छोटा कर लूँगी। इन्हें उबालने के बाद ना ये बहुत ज़्यादा जूसी हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं। तो कट करने में या हम जैसे इसे कट करते हैं ना तो थोड़ा सा जूस इनका निकलने लगता है, मतलब दबता है हाथ से ये तो नींबू, तो फिर थोड़ा थोड़ा जूस इसमें से निकलने लगता है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं ये। तो ये बड़ा पीस था इसलिए इसे मैंने थोड़ा सा और कट कर लिया है। और एक बड़े बाउल में मैं इन्हें निकाल रही हूँ ताकि हम अच्छे से इसमें मसाला मिक्स कर सकें। प्लेट में मसाला बराबर मिक्स नहीं कर पाएंगे। तो आप डालेंगे इसमें मसाला। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ छोटी चम्मच भर के हल्दी, और ये मैं डाल रही हूँ ये achar का मसाला लाई हूँ मार्केट से, ये मैंने घर में नहीं बनाया है। तो ये दो चम्मच मैं achar का मसाला इसमें डाल रही हूँ। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें काली मिर्ची का पाउडर। तो आधी चम्मच मैंने इसमें काली मिर्ची का पाउडर डाल दिया है। खट्टी जैसे मैंगो achar बनाते हैं नींबू का, तो हम थोड़ा सा नमक ज़्यादा ही डालते हैं। और थोड़ी सी मैंने इसमें अजवाइन डाल दी है। नमक स्वाद अनुसार इसमें डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। जितना भी मसाला है नींबू की एक एक टुकड़े में अच्छे से मिक्स हो जाए, अच्छे से चला जाए इसके अंदर। अभी उनको रख दिया है और एक तड़का पैन लिया है। इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच भर के सरसों का तेल लिया है। तेल गरम हो गया है तो अब मैं डाल रही हूँ एक चम्मच राई इसमें, और ये डाल रही हूँ आधी चम्मच कलौंजी।
तो अभी गैस को बंद कर देना है क्योंकि तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और राई और कलौंजी तड़क चुके हैं अच्छे से। अब मैं लास्ट में इसमें डालूँगी हींग और इसे थोड़ा सा मामूली सा ठंडा करने के बाद हम इसको जो नींबू का हमने मसाला लगा के रखा है ना नींबू में, उसमें डाल देना है फ्रेंड्स। तो ये मैं इसमें डाल रही हूँ पूरा कलौंजी और राई वाला सरसों का तेल। तो ये achar बना रहे हैं, इसमें सरसों का तेल ही अच्छा लगता है, तो आप भी हो सके तब तक सरसों का तेल ही ट्राई कीजिएगा। और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि तेल, मसाला, नींबू सब एक सर हो जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए इसमें। और ये हमारा achar ज़्यादा टाइम तक रखने के लिए मतलब ख़राब नहीं होए तो इसमें डाल रही हूँ मैं सिरका यानी वाइट विनेगर डाल दिया, सफ़ेद विनेगर मैंने इसमें डाल दिया एक चम्मच भर के, ताकि ये ज़्यादा टाइम तक रहेगा, ख़राब नहीं होगा इससे। तो ये इस, इसे भी मैंने मिक्स कर दिया है फ्रेंड्स। मैंने इसमें एक चम्मच छोटी वाली पिसी हुई चीनी डाली थी ताकि ये थोड़ा खट्टा मीठा लगे। मुझे nimbu ka achar ना थोड़ा सा मीठा अच्छा लगता है, मतलब खट्टा मीठा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इसमें चीनी डाली थी, पिसी हुई चीनी डाली है। और ये हमारा nimbu ka achar बन के रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। तो achar किसको पसंद नहीं है, achar सबको बहुत पसंद आता है। तो ये मैं एक बरनी में इसे भर रही हूँ, अच्छे से पोंछ के भरना है, बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। और जब भी आप achar निकाल निकालते हैं तो चम्मच को या फोक जिससे भी आप achar निकालते हैं उसे अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा, पोंछ लीजिएगा, तभी इससे achar निकालना, नहीं तो achar ख़राब हो जाता है अगर थोड़ा भी इसमें पानी गया तो। तो ये achar तो सभी को बहुत पसंद आता है, मुझे तो nimbu ka achar बहुत पसंद है। और सबको आम का हो या नींबू का हो, मिर्ची का हो, सबको achar पसंद आता है। देखते ही मुंह में पानी आ जाता है। खाने के साथ achar तो सबको चाहिए ही रहता है। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो कल फिर आती हूँ ऐसी ही एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।